आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर सुबह के लिए और मैं आशा करती हूँ आप खुश हैं, प्रभु में आनंदित हैं और इस संगति में आप जुड़े हैं ताकि आप परमेश्वर के वचन से और प्रार्थना से उत्साहित हो सके। सो आइए मिलकर हम एक गवाही को सुनेंगे, उसके बाद हम वचन और प्रार्थना में जाएँगे। आप हमारे साथ में बने रहें।
जय मसीह की। मैं बिहार से बोल रहा हूँ, प्रेम दास। मेरी गवाही है कि मेरे घर में लड़ाई झगड़ा बहुत होता था, मैं बहुत परेशान था। मैं कमेंट में लिख कर भेजा कि मेरे घर में लड़ाई झगड़ा बहुत होता है तेईस जनवरी को। उस दिन से आज तक मेरे घर में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ है। इसके लिए मैं पिता परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ और पीके ब्रदर अमृता सिस्टर को धन्यवाद करता हूँ। यही मेरी गवाही है और जय मसीह की, आमीन।
हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु अपनी योजना को आप पर प्रकट करेगा और आपको उस योजना के तहत इस्तेमाल करेगा। प्रभु आपको अपनी योजना के लिए इस्तेमाल करेगा और आप पर उस योजना को प्रकट भी करेगा। जैसे हम लोग देखते हैं मूसा के जीवन में, जब परमेश्वर ने मूसा को जलती हुई झाड़ी में दर्शन दिया, तब परमेश्वर ने उससे बातचीत करना शुरू किया और उस पर अपनी योजना को परमेश्वर ने प्रकट किया। उसे अपनी योजना परमेश्वर ने बताई। यदि आप मेरे साथ में निकाल लेंगे निर्गमन की किताब उसका 3 अध्याय 7 और 8 पद यदि आप पढ़ेंगे तो लिखा है, फिर यहोवा ने कहा, मैंने अपनी प्रजा के लोग जो मिस्र में हैं उनके दुख को निश्चय देखा है और उनकी जो चिल्लाहट परिश्रम करने वालों के कारण होती है उसको भी मैंने सुना है, उनकी पीड़ा पर मैंने चित लगाया है। इसलिए अब मैं उतर आया हूं कि उन्हें मिस्रियों के वश से छुड़ाऊं और उस देश से निकालकर एक अच्छे और बड़े देश में जिसमें दूध और मधु की धाराएं बहती है। दोस्तों, यहां पर परमेश्वर ने मूसा पर अपनी योजना को प्रकट किया, मूसा को अपनी योजना को बताया कि मैंने मिस्र में अपने लोगों को देखा, उनकी चिल्लाहट को सुना, उनकी पीड़ा पर मैंने चित लगाया और अब मैं उन्हें उस देश से छुड़ाऊंगा, वहां से उन्हें बाहर निकालूंगा और उन्हें एक अच्छे और बड़े देश में लेकर जाऊंगा जहां दूध और मधु की धाराएं बहती हैं, जहां किसी भी भोजन वस्तु की घटी कमी नहीं होगी, जहां आशीषें होंगी, जहां भरपूरी होगी। ऐसे देश में उन, मैं उन्हें लेकर के जाऊंगा क्योंकि मैंने उनकी पीड़ा को देख लिया है, मैंने उनकी चिल्लाहट को सुन लिया है। दूसरे शब्दों में यदि मैं कहूं कि मैंने उनकी प्रार्थना को सुन लिया है। दोस्तों, आज सुबह में मैं आपको भी उत्साहित करूंगा कि परमेश्वर ने आपकी प्रार्थना को सुन लिया है, परमेश्वर ने आपकी चिल्लाहट को देख लिया है, परमेश्वर ने आपकी पीड़ाओं को देख लिया है। इसलिए परमेश्वर बहुत जल्द आपको उन समस्याओं से, उन परेशानियों से छुड़ाएगा और आपको एक ऐसे स्थान में लेकर जाएगा जहां भरपूरी है, जहां आशीषें हैं, जहां कोई घटी कमी नहीं, जहां आनंद है, जहां सुख है। इसलिए आप निराश न हों। आपके ये दुख के दिन बहुत जल्द समाप्त होने पर हैं। बहुत जल्द ये दुख के दिन समाप्त हो जाएंगे और आपके जीवन में खुशियों के दिन, आनंद के दिन आएंगे। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने आपके आंसुओं को देखा है, क्योंकि परमेश्वर ने आपकी चिल्लाहट को सुन लिया है, क्योंकि परमेश्वर ने आपकी प्रार्थना को सुन लिया है, क्योंकि परमेश्वर ने आपकी पीड़ा पर अपनी चित्त को लगाया है। परमेश्वर नहीं चाहते कि आप इन दुखों में रहें, इसलिए परमेश्वर आपको बहुत जल्द इन समस्याओं से बाहर निकालेंगे। और जब परमेश्वर ने अपनी योजना को मूसा को समझाया, मूसा को बताया, उसके बाद परमेश्वर ने उससे कुछ इस प्रकार से कहा। यदि आप 10 पद पढ़ेंगे तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है,
इसलिए आ मैं तुझे फिरौन के पास भेजता हूँ कि तू मेरी इजरायली प्रजा को मिस्र से निकाल ले आए। आमीन।
तब हम यहां पर देखते हैं कि परमेश्वर उसके सम्मुख उससे कहते हैं, इसलिए आ मैं तुझे मिस्र देश भेजता हूं कि तू वहां से मेरे लोगों को, इजरायली लोगों को वहां से छुड़ाए और उस देश में पहुंचाए, उस कनान देश में पहुंचाए जहां दूध और मधु की धाराएं बहती है। परमेश्वर ने अपनी योजना को उसे बताया और फिर उसे चुन लिया। उससे कहा कि मैं तुझे ही भेज रहा हूं इस काम को करने के लिए। हालांकि मैंने उनकी प्रार्थना को सुना है, मैंने उन पर चित्त लगाया है, मैं उन्हें छुड़ाऊंगा, लेकिन तेरे द्वारा मैं ये काम करूंगा। और परमेश्वर ने उसे चुना और उसे भेजा। दोस्तों, क्या परमेश्वर स्वयं काम नहीं कर सकते थे? क्या परमेश्वर कुछ ऐसा चमत्कार करके पूरे इजराइलियों को वहां से बाहर नहीं निकाल सकते थे? निकाल सकते थे। परमेश्वर के लिए कोई भी काम असंभव नहीं है। लेकिन इस धरती पर काम करने के लिए परमेश्वर चाहते हैं कि परमेश्वर के प्रतिनिधि के रूप में मनुष्य काम करे, परमेश्वर की योजना को मनुष्य पूरा करे। इसलिए परमेश्वर ने समय-समय पर अनेक लोगों को चुना ताकि उनके द्वारा परमेश्वर का राज्य फैले, ताकि उनके द्वारा परमेश्वर काम करे। इसी प्रकार से परमेश्वर ने आज आपको चुना है ताकि आपके द्वारा परमेश्वर इस धरती पर लोगों के जीवन में काम करे। इसीलिए प्रभु यीशु मसीह भी मनुष्य बनकर इस धरती पर आए।
और प्रभु यीशु मसीह ने बारह चेलों को चुना, उन्हें भेजा कि वो दुनिया में जाएं और सुसमाचार प्रचार करें। तो इसलिए परमेश्वर ने आपको चुना है, हमें चुना है, ताकि आपके द्वारा उसका राज्य इस पूरी दुनिया में फैले। क्या परमेश्वर स्वयं अपने राज्य को नहीं फैला सकते? परमेश्वर फैला सकते हैं। एक ही दिन में परमेश्वर पूरी दुनिया में अपने राज्य को फैला सकते हैं। लेकिन परमेश्वर चाहते हैं कि मनुष्य, यानी कि आप और मैं, उसके चुने हुए लोग, उसके प्रतिनिधि के रूप में इस दुनिया में काम करें और उसके राज्य को फैलाएं, ताकि लोग बचाए जाएं। वो जो नर्क जा रहे हैं वे लोग बचाए जाएं। यहां पर परमेश्वर ने अपनी योजना को मूसा पर प्रकट किया ताकि ताकि इजरायली लोग मिस्र की गुलामी से बाहर निकलें और एक अच्छी जगह पर, अच्छे देश में, भरपूरी के देश में खुशी से, आनंद के साथ में वे लोग रहें। इसीलिए परमेश्वर ने आपको चुना, हमें चुना है, ताकि हम परमेश्वर का राज्य इस दुनिया, दुनिया में फैलाएं, लोगों को नर्क जाने से बचाएं, लोगों को गलत कामों से बचाएं, लोगों को उस दुष्ट की गुलामी में से बचाएं, उन्हें सुसमाचार दें, उन्हें प्रभु के बारे में बताएं, वो प्रभु के पास आएं और प्रभु का राज्य फैलता चला जाए। इसलिए परमेश्वर ने आपको और मुझे चुना है। परमेश्वर चाहते हैं आपके द्वारा काम करना। परमेश्वर को जरूरत है आपकी, परमेश्वर को आपकी जरूरत है। यदि आज आपने परमेश्वर की आवाज को सुना है तो आप ये ना सोचें यदि मैं प्रभु का कार्य करता हूं तो मेरा क्या होगा, मेरे परिवार का क्या होगा। मूसा भी परमेश्वर से बहुत सारे एक्सक्यूज कहता है, लेकिन परमेश्वर उससे कहते हैं कि मैं तेरे संग में रहूंगा, मैं तेरे साथ में रहूंगा। और जब परमेश्वर आपके साथ में है तो आपको घटी कमी नहीं होने देगा, आपके जीवन में कोई समस्याओं को नहीं आने देगा, वो आपको प्रोटेक्ट करेगा, वो आपके साथ में रहेगा, आपको बचाने के लिए, आपको छुटकारा देने के लिए, आपके जीवन से काम करने के लिए, आपके द्वारा अद्भुत आश्चर्य कर्मों को करने के लिए। तो इसलिए उसकी आवाज को अनसुना ना करें। आप उस गुप्त स्थान में जाएं, प्रभु से बातचीत करें और जो योजना वो आप पर प्रकट करे उस योजना में आप लग जाएं, अपने कदमों को बढ़ाएं और उस योजना में लग जाएं, उसके काम को करने में लग जाएं, अपने हाथों को उसके राज्य की बढ़ोतरी के लिए बढ़ाएं, अपने कदमों को उसके राज्य की बढ़ोतरी के लिए बढ़ाएं, पीछे ना हटे, आगे की ओर बढ़ते चले जाएं। प्रभु आपके साथ में है, प्रभु आपको कभी नहीं छोड़ेगा और कभी नहीं त्यागेगा। सो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि प्रभु को आपकी जरूरत है ताकि आपके द्वारा उसका राज्य फैलता चला जाए। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे। आमीन।
इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे प्यारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं क्योंकि आप इस आदर और सम्मान के योग्य हैं। आपकी जय जयकार करते हैं, आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आपने ये सुंदर सा पल परमेश्वर, ये सुंदर सुबह प्रभु तूने हम सब भाई बहनों को दिखाई है परमेश्वर। धन्यवाद के रात भर में प्रभु आपने संभाले रखा, सुरक्षित रखा पिता, अपने पंखों की आड़ में रखा परमेश्वर, और हम सबको पिता अच्छी नींद से सुलाकर ये नया दिन दिखाया और आज हम सब जीवित हैं, इस बात के लिए धन्यवाद प्रभु। सच में हमारे जीवन का सबसे बड़ा सौभाग्य ये है प्रभु कि तुझे हमने अपने जीवन में पाया है परमेश्वर, और आप हमारे जीवन के प्रभु हैं और आप हमें मार्गदर्शन करते हैं और प्रभु तूने सहायक के रूप में प्रभु हमें अपना पवित्र आत्मा दिया है परमेश्वर, अपना बेटा बेटी होने का अधिकार तूने हमें दिया है परमेश्वर, तूने हमें चुना है और अपने लिए, अपने राज्य के लिए प्रभु तूने हमें अलग किया है पिता। धन्यवाद परमेश्वर कि तेरे नाम पर विश्वास करने के द्वारा प्रभु हम सब ने उद्धार पाया है, नया जीवन पाया परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ कि जिस प्रकार प्रभु ये योजना प्रभु तूने हमारे जीवनों में पूरी करी, उसी प्रकार आप चाहते हैं कि हमारे द्वारा भी परमेश्वर और लोगों तक प्रभु तेरी वो योजना पहुँचने पाए पिता। मैं धन्यवाद देती हूँ आज के सुंदर दिन के लिए प्रभु, और आज के दिन में ज्ञान बुद्धि समझ को मांगते परमेश्वर, आपकी उपस्थिति को चाहते हैं, पवित्र आत्मा के सपोर्ट और सहायता को चाहते हैं परमेश्वर। हर प्रकार की नेगेटिव बातों को, दुष्ट की योजनाओं को इसी समय हम यीशु के नाम से रद्द करते हैं प्रभु। आपके लोगों के ऊपर प्रभु हम चाहते हैं आप अपने कंट्रोल को लें पिता, हर प्रकार की दुष्ट की बातों को इसी वक्त हम दूर करते पिता। प्रभु यीशु मसीह हर प्रकार की बेचैनी और घबराहट इसी समय यीशु के नाम से इन भाई बहनों के जीवन से दूर होने पाए पिता। इन्हें मार्गदर्शन करे आज के दिन में प्रभु, इन्हें क्या करना है, किस प्रकार चलना है, किस रास्ते में चलना है, क्या इनके लिए सही है, हर बात में पवित्र आत्मा आप इनकी अगुवाई करें पिता। हम धन्यवाद देते हैं विशेष रूप से आज की सुंदर सुबह में आपने अपने वचन से हमसे बातचीत किया, हमें उत्साहित किया पिता। और मैं इस वचन के आधार पर प्रार्थना करती हूँ, जिस प्रकार प्रभु आपने मूसा को अपनी योजना में, अपने प्लान में, उस उद्धार की योजना में शामिल किया पिता, और उसके अनुसार अपने कार्यों को किया मेरे परमेश्वर। आपने मूसा को चुनकर अपनी इजरायली प्रजा को प्रभु उस मिस्र से बाहर निकालने के लिए प्रभु उसे चुना, उसी प्रकार प्रभु तूने हम सब भाई बहनों को भी चुना है परमेश्वर, ताकि प्रभु इस दुनिया तक परमेश्वर हम तेरे सुसमाचार को फैला सके, प्रभु तेरे उद्धार की योजना को बता सके परमेश्वर, ये बता सके प्रभु कि तूने हम सबसे प्यार किया है और तूने अपने प्राणों को हम सब के लिए दिया है, ताकि जो कोई यीशु के नाम पर विश्वास करे वो उद्धार पाए, वो छुटकारा पाए, वो आगे बढ़ता चला जाए और वो तेरे राज्य का वारिस बनने पाए। और मैं पिता मैं प्रार्थना करती हूँ, कोई भी ऐसी बात प्रभु यदि हम सब के जीवनों में पाई जाती है जो तेरे राज्य को बढ़ने से रोकती है, वो पाप, वो अपराध, वो हर प्रकार के गलत काम पिता जिसमें प्रभु तेरे लोग इन्वॉल्व हैं, मैं दुआ करती हूँ प्रभु आज छुटकारा दीजिए परमेश्वर, हर प्रकार के पाप से, हर प्रकार के अपराध से, हर प्रकार की गलत बातों से, गलत भावनाओं से प्रभु जी जो कुछ भी इनके जीवन में गलत है उन बातों से प्रभु आज के दिन में प्रभु आप इन्हें छुटकारा दे। एडिक्शन से प्रभु, दूसरों की चुगली करने से, ठट्टों में उड़ाने से प्रभु जी, प्रभु दूसरों को तुच्छ समझने के लिए प्रभु, जेलसी, घमंड, ईर्ष्या प्रभु, इन सारी बातों से अपने लोगों को छुटकारा दीजिए परमेश्वर। मेरे खुदा, जब तूने इन भाई बहनों को हर एक को तूने आवाज दी है और उनसे बातचीत किया है पिता, होने दीजिए प्रभु जो तूने इनके लिए योजना बनाई है, जैसे कि मूसा के लिए प्रभु आपने योजना बनाई कि वो आपकी इजरायली प्रजा को मिस्र से छुड़ा कर लाए, उसी प्रकार प्रभु तूने हम सब भाई बहनों को चुनकर हम सब के लिए विशेष योजना बनाई है प्रभु। और जिस प्रकार प्रभु तेरे लोग हर दिन प्रभु तेरी कॉलिंग को सुन रहे परमेश्वर, जब आप उन्हें सेवकाई के लिए बुला रहे हैं, आप अपने कामों के लिए बुला रहे हैं, आप अपने राज्य की बढ़ोतरी के लिए उन्हें बुला रहे हैं, तो प्रभु होने दीजिए प्रभु तेरे लोग तैयार होने पाए पिता। कोई भी एक्सक्यूज परमेश्वर पिता उन्हें उस काम को ना करने के लिए ना होने पाए पिता, वरन वो हर समय प्रभु जी अपने आप को पिता तेरे सम्मुख रखते हुए प्रभु उपस्थित रहने पाए प्रभु तेरे काम को करने के लिए, तेरी योजना को पूरी करने के लिए, तेरे राज्य की बढ़ोतरी के लिए पिता, या अपने आप को पिता दे सके प्यारे खुदावंद यीशु मसीह में। होने दीजिए प्रभु जी, यदि आज प्रभु ये बीमार है और वो सेवा करना चाहते हैं तो खुदावंद आज हर प्रकार की शारीरिक बीमारियों से प्रभु इन्हें आजाद करें। इसी वक्त प्रभु हम यीशु के नाम से सारी बीमारियों को इन भाई बहनों के शरीर से, हर एक बच्चे के, हर एक नौजवान, हर एक भाई, हर एक बहन के शरीर से जाने की आज्ञा देते हैं। कैंसर को, पैरालाइज को, ट्यूमर को, अल्सर को, रसोलियों को यीशु के नाम से नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। इनकी हड्डियों को चंगा होने की आज्ञा देते हैं। इनकी आंखों को, इनके कानों को, इनके मुंह को प्रभु, इनकी स्किन को प्रभु चंगा होने की आज्ञा देते हैं। धन्यवाद, निश्चय तूने इनके रोगों को सह लिया, इनके दुखों को उठा लिया प्रभु। धन्यवाद इस वचन के लिए प्रभु कि जिसके द्वारा प्रभु तूने अपने भाई, अपने बेटे बेटियों को, अपने लोगों को जिन्हें तूने चुना है उन्हें चंगाई दिया है, छुटकारा दिया है। मैं धन्यवाद देती हूँ पिता। सच में प्रभु आज के दिन में प्रभु जिस काम पर तेरे लोग हाथ लगाए वो काम सफल हो। मेरे पिता जो भी योजनाएं इनके लिए आपने बनाई है वो योजना इनके जीवन से सफल हो। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, धन्यवाद देती हूँ हर एक बात के लिए परमेश्वर प्रभु जी। Thank you father, धन्यवाद प्रभु यीशु। विशेष रूप से प्रार्थना है परमेश्वर प्रभु इनके आने जाने में इनकी सहायता और मदद करें, इन्हें सुरक्षा प्रदान करें, हर प्रकार के धोखे से, हर प्रकार के फ्रॉड से, हर प्रकार के स्कैम से परमेश्वर इन्हें बचाएं प्रभु। इनके द्वारा प्रभु कोई भी ऐसा काम ना हो जिससे प्रभु तुझे प्रभु दुख पहुंचता है परमेश्वर। ऐसा कोई भी कार्य प्रभु तेरे बेटे बेटियों के द्वारा, हमारे द्वारा प्रभु ना हो पिता, जिसके द्वारा प्रभु तेरे राज्य के बढ़ने में पिता कमी आती है पिता। होने दीजिए प्रभु दुष्ट के हर एक कामों को यीशु के नाम से असफल करते खुदा। होने दीजिए प्रभु तेरे लोगों को प्रभु जब उनके उन्हें आपने ह-, भला चंगा और स्वस्थ रखा है प्रभु, तो उनका शरीर भी प्रभु तेरे राज्य के लिए इस्तेमाल होने पाए पिता। धन्यवाद करते पिता। होने दीजिए प्रभु जिनका मैरिज नहीं हो पा रहा है प्रभु एक अच्छा जीवन साथी देकर उन्हें ब्लेस करें प्रभु। जो अपने मैरिज में प्र-, परेशान है प्रभु, हस्बैंड वाइफ प्रभु मिसअंडरस्टैंडिंग को लेकर, रॉन्ग रिलेशनशिप को लेकर, और भी अन्य बातों को लेकर प्रभु जब इनके रिश्ते टूटने पर हैं प्रभु यीशु नासरी के नाम से प्रभु इन सारी प्रॉब्लम्स को इनके रिश्ते से दूर करते हैं पिता। इनके परिवार में, इनके रिश्ते में प्रभु मेल मिलाप और प्रेम चाहते प्रभु यीशु, एक दूसरे पर भरोसा चाहते परमेश्वर पिता। होने दीजिए परमेश्वर पिता इनके ऊपर जो भी जिम्मेदारियां प्रभु इन्हें लगता है कि ये नहीं निभा पाएंगे, होने दीजिए प्रभु आप इन्हें हियाब दे के अपनी सारी जिम्मेदारियों को निभा सके पिता। प्यारे प्रभु जी, माता पिता अपने बच्चों के लिए, उनकी स्टडी के लिए, उनके अच्छे फ्यूचर के लिए, उनके अच्छे प्रेजेंट के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, चिंतित है प्रभु। आज जो भी प्रार्थना विनती इन्होंने अपने बच्चों के लिए रखी है, उनके स्टडी को लेकर, उनके व्यवहार को लेकर, उनके कैरेक्टर को लेकर, उनके जीवन को लेकर प्रभु होने दीजिए प्रभु उनके जीवन में कार्य हो, क्योंकि प्रभु तेरा वचन कहता है तुम्हारे लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे और उनके अंदर बड़ी शांति होगी। प्रभु धन्यवाद इस वचन के द्वारा प्रभु इनके बच्चों को ब्लेस करते पिता। हर एक जन को पिता जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे प्रभु उन्हें ऊंचे से ऊंचे पदों पर नियुक्त करें परमेश्वर पिता। प्रभु जो एफर्ट, जो भी परिश्रम प्रभु ये आपके राज्य के लिए कर रहे हैं उस पर भी तेरी आशीष हो पिता। जितनों ने आपके राज्य में बोया है उन्हें फलवंत करें, जितनों ने प्रभु अपनी विनतियों को भेजा है उन्हें भी आशीष दे, उन्हें, उन्हें उनके प्रार्थना का उत्तर दे परमेश्वर प्रभु। तेरे लोगों के जीवन में कोई भी घटी कमी ना रहे पिता, उनके लिए सब कुछ का प्रबंध आप करें मेरे पिता। जितने भाई बहन कमाते हैं उनके मन में ये बात है कि प्रभु जो भी कमाते हैं प्रभु उनके लिए कुछ भी नहीं बचता, उसमें कोई भी बरकत नहीं है प्रभु। हम चाहते हैं कि निश्चय प्रभु ये अपनी कमाई को खाने पाए, इन्हें हम ब्लेस करते पिता। धन्यवाद प्रभु। अपनी जमीन को लेकर, अपनी सैलरी को लेकर, अपनी जॉब को लेकर, अपने बिजनेस को लेकर बहुत से भाई बहन परेशान है खुदा, यीशु के नाम से इनकी इस परेशानियों का सोल्यूशन आपकी ओर से नहीं मिले पिता। जितने लोग दुष्टात्माओं से ग्रसित हैं यीशु के नाम से प्रभु उन्हें पूर्ण रीत से छुटकारा दे पिता। जिन्हें बेचैनी है, अशांति है प्रभु यीशु तेरी शांति उनके जीवन में आए। आज हर प्रकार के बंधनों से प्रभु इन्हें आजाद करे खुदावंद। सारी बातों को तेरे हाथों में सौंपते हैं यीशु के नाम से इस प्रार्थना को मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।